गाइज गुड इवनिंग आजी सर वेलकम वेलकम तो दिस टॉपिक मालिक सबसे इंपोर्टन हम लोग एक बहुत ही अच्छे इंपोर्टन टॉपिक के उपर आके खड़े हो गएं टॉपिक का नाम है ट्रांस्फर प्राइजिंग बोलो क्या ट्रांस्फर प्राइजिंग ना टॉपिक is a very important topic as far as examination is concerned as far as you know your practical life is concerned काम सीखने को बहुत मिलता इसका recent times में बहुत जादा मिलेगा क्योंकि ये issues बढ़ गए है and every company is going global तो उस कारण से भी इसका topic का range बहुत बढ़ जाता है अगर international tax के angle से अगर मैं आपको बताना चाहूं तो ये topic अपने आप में एक बहुत बड़ा topic बन जाता है when it comes to assessment yes or no मैं ये topic को rather assessment कहता हूं rather than you know just topic क्योंकि ये सिफ topic नहीं है ये topic work ही तब ही कर सकता है जब assessment open हो वापस बोलो क्या transfer pricing technically ये topic work ही तब कर सकता है जब तक assessment नहीं हो तब तक ये topic work ही नहीं कर सकता actually work नहीं कर सकता है topic yes or no so आईए फटा फट देखते हैं ये topic कहां से चालू होता है मैं सबसे पहले आपको एक chart बना के दे रहा हूं ठीक है ये chart को understand करेंगे तो topic हो जाएगा rather register को landscape format में ला दीजिए right इस पूरे chart को बनाने के लिए समझने के लिए और एकदम कोने से चालू कीजिएगा okay now understand see ये पूरा transaction चालू होता है दो लोगों के transaction के बीच में ठीक है now understand ये दो लोगों का AE होना बहुत ज़रूर ही है AE मतलब associated enterprises that is a related person associated enterprises that is a related person सबसे पहला game ही ये शुरू होगा कि इन दोनों के बीच में कोई transaction होगा क्योंकि unless and until there is a transaction transfer pricing applicable ही नहीं है ठीक है ये transaction होगा इस transaction के बाद क्या क्या होगा ज़र समझना ये transaction AE के बीच में होना चाहिए अगर ये दोनों लोग AE नहीं है that is associated enterprises नहीं है तो भी transfer pricing chapter applicable नहीं है transaction होगा अब transaction होने के बाद इस transaction की होगी recording that is इसके books of accounts बनेंगे आपको इसकी information submit करने पड़ेगी क्या करने पड़ेगी information submit करने पड़ेगी किसको अप department को आप अपनी information submit करोगे जिस तरीके से आप लोग अपनी पूरी income कमाते हो से record करते हो और उस पर return भरते हो ठीक उसी तरीके से आप transaction करोगे अब यह transaction भी कैसा transaction होना चीए international transaction होना चीए या तो फिर specified domestic transaction होना चीए तो अगर यह international transaction है या specified domestic transaction है यह transaction को record होगा information submit होगी department के पास अब यहाँ से दो बाते भार आइगी जरह धानतर सुनना यहां से दो बाते भार आएगी A.O. एओ- इड्ड- नो- असेस्मेंट A.O. ने असेस्मेंट नहीं की पूरा चेप्टर ही कतम मतलब आपने जो ट्रांजैक्शन किया जो यूरो पूरे ट्रांजैक्शन किये इसे valid मान करके accept कर लिया जाएगा matter कतम हो गया AO did assessment AO did assessment अब क्या होगा सर समझेगा यहां से तो यह पूरा game चालू होता है और मैं अब भी मेरे chapter में बता दू यह chapter तब तक work नहीं कर सकता जब तक के assessment भी ना हो जाए मैं आपको पूरा assessment बता चुका था एक chapter बताया था clubbing जिसमें मैंने आपको बोला था यह clubbing नाम का chapter apply ही नहीं होगा अगर assessment ना open हो generally और ठीक उसी तरह assessment में transfer pricing भी work नहीं करेगा जब तक assessment ना हो जाए assessment open ना हो क्योंकि technically आप जब यह chapter को पढ़ोगे तो आपको over the period of time मेरे पर believe हो जाएगा कि यह chapter assessment के बाद वाला chapter है assessment के दोरान वाला chapter है rather than यह सिर्फ एक provision है यह assessment के बाद वाला chapter है अच्छा जी सर अब क्या होगा assessment शुरू हुई assessment शुरू होने के बाद ध्यान से सुनना assessment शुरू होने के बाद A.O. सबसे पहले क्या करेगा right wait यह सबसे पहले क्या करेगा या तो ALP calculate करेगा या तो यह अप्पा का यूज करेगा for determination of ALP now what is ALP ALP stands for arms length price अब वो यह देखेगा कि यह जो transaction हुआ है यह transaction arms length price पे हुआ है या नहीं हुआ है यह evaluate करेगा यह जो assessment करेगा assessment क्या होगी ज़र समझेगा transaction was at arms length price अगर उसको लगता है कि यह transaction arms length price पे हुआ है तो इसके आगे कुछ करने की ज़रूत नहीं है अगर इसे लगता है transaction not at arms length price तो यह दो काम करेगा what is the two work या तो यह ALP calculate करेगा या तो यह दूसरों से करवा के लेगा that is advance pricing agreement advance pricing agreement में क्या होता है कि income tax department किसी दूसरे consultancy group से क्या करता है मदद लेता है calculate करने के mechanism पे तो या तो वो खुद ALP calculate करे या तो फिर अपा के थूरू govern करे clear है अच्छा इसके बाद क्या होगा ज़र समझेगा ALP जब calculate करने जाएंगे ALP calculate करने जाएंगे उसके बाद वो एक order issue करेंगे फिर सवाल उटा ALP कैसे calculate करेंगे ALP calculate करेंगे most appropriate method से कैसे calculate करेंगे most appropriate method से आपके मन में सवाल उटेगा most appropriate method कितनी method है Sir there are 6 method How many method? There are 6 method transfer price को calculate करने के लिए जिसमें से 6th कहती है and any other method as may be prescribed that means there are unlimited method to calculate transfer pricing there are unlimited method to calculate transfer pricing अब वेट TP calculate होगा TP calculate करने के बाद ये इस पर concept लगाएंगे या तो ये लगाएंगे safe harbor या तो ये लगाएंगे range concept अच्छा ये लोग एक और काम कर सकते है ये लोग TPO को भी refer कर सकते है matter I hope you are understanding this कुछ यादर आएगा ये लोग TPO को भी matter refer कर सकते है that is transfer pricing officer ये तीनों method से TP calculate होगा TP calculate होने के बाद ये safe harbor या range concept लगाएंगे now what is safe harbor and range concept अगर उन AE के बीच में जान से सुनना अगर उन AE के बीच में साल में सिर्फ 5 transaction है साल भर में कितने transaction है सिर्फ 5 transaction है up to 5 transaction वो safe harbor rule लगाएंगे more than 5 transaction वो range concept लगाएंगे वो क्या करेंगे range concept लगाएंगे ध्यान से सुनना अब क्या होगा साब ये सारी चीज लगाने के बाद वो निकालेंगे transfer pricing वो निकालेंगे transfer pricing किस price पे transaction हो जाना चाहिए था बरबर है अब यहां से दो बाते समझना अगर यह दोनों के बीच में कहीं फॉल हो गई range concept या safe harbor के बीच में आपको कुछ करने की ज़रूद नहीं technically यह दो method है कि थोड़ा 19-20 तो चलता है price में if transaction price falls beyond range concept और safe harbor addition to total income is required addition to total income is required अच्छ अच्छ अगर TP if applied TP if applied which reduces the total income ऐसा हो सकता है ना कि transfer pricing provision अपनाया कि अपनाया तो देखा अच्छ में आया कुछ के नहीं करना है आपकी income कम हो गई जिससे आप शो कर रहे हो चाप्टर ही applicable नहीं है मतलब यह चाप्टर अच्छ जब तभी जब उनका फायदा हो और यह पूरी दीव मुकत्षकत करने के बात पता चलेगा एंड अल्टिमेटली यह सारी चीज होने के बाद final order payable ही हो सकता है refundable तो हो नहीं सकता नहीं तो chapter ही applicable नहीं है final order is prepared पूरा transfer pricing एक पेज में और आपको ऐसे ऐसे गुजरना है ज्यान से सुनिया यह तभी चालू होगा जब यह transaction या तो international transaction हो या specified domestic transaction transaction होना चीए दो एई के बीज में ज्यान से सुना transaction होगा transaction record होगा record होगा information submit होगी information submit मतलब क्या इसे हम कहते है TP report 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 submit होगी इस report के basis पे एओ को शक हुआ नहीं हुआ अगर एओ को इस report के basis पे शक नहीं हुआ कुछ करने की ज़रूत नहीं है शक हुआ वह यह देखेगा कि क्या transaction price arms land price है या नहीं है अगर है तो कुछ करने की ज़रूत नहीं है तो वह ALP calculate करवाएगा कैसे calculate करवाएगा या तो खुद करेगा या तो third party करवाएगा या department के officer से करवाएगा सर कैसे calculate होती है most appropriate method से ऐसी कितनी method है छे method है इन सब को करके टीपी calculate होगा जो टीपी calculate होगा उसको compare किया जाएगा safe harbor या range concept के साथ सर से फार्बर और range क्या है अगर सामने वाले यह के साथ साल भर में आपके पांच ही transaction है तो आपका safe harbor rule applicable है नहीं तो range concept rule applicable है यह सब कुछ करने के बाद टीपी आएगा और आपके साथ तीन बाते हो सकती है आपका जो प्राइज आया यह safe harbor के बीच में आया range concept के बीच में आया आपको कुछ करने की ज़रूत नहीं है अगर यह प्रोविजन अप्लाइ करके आपकी income कम हो जाती है यह chapter applicable नहीं है और अगर payable आया तो addition करना है addition करेगा मतलब को एक final order निकालेगा जो payable का होगा सर यह तो समझ में आ गया अब मेरे को भी समझाओ ना कि करना क्या है पूरे chapter में बेटा पूरे chapter में तुमारे को assume करना है कि तुम AO हो और यह 6 में थड़ से टीपी निकालना है सर अभी यह बात बताओने कि कौन कौन सी में थड़ है पेला है cup cup में थड़ दूसरा है RSP सर क्या बोल रहे हूं तेला है comparable uncontrolled price में थड़ दूसरा है RSP जी रीसेल प्राइज मेथड तीसरा है रॉक आर जिश्ड प्लस में थड़ चोथा है profit स्प्लिट में थड़ पाचवा है TNMM में में थड़ और छटवा में थड़ है आज में भी स्पेसिफाइड भाए बॉर्ड कप में थड़ RSP में थड़ CPM में थड़ पी एसे मेंथड बोर्ड या टी एने में मेंथड सर सर क्या ये सारी मेंथड याद रखनी है हाँ सर इसमें से कुछ भी पूछ सकते हाँ समझा पूरा टॉपिक कहां से कहां जाएगा लिख लो ये चाप्टर बहुत ताम आएगा सब आएगा सब आएगा SDC Specified Domestic Transaction लिख दो आपको बार में पता चल जाएगा सब आएगा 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 क्कुम झाल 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 स्टेशने स्टेशने सबस्क्राइब अजियं सबस्क्राइब स्टेशने अप्पाः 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 झाल झाल उत्ता ही लिगो कप, RSP, CPM, PSM CPM, not EPM, it is CPM. अगर मैं आपको ये लॉजिकल सिक्वेंस नहीं बना के दूँ न, आप चाप्टर भटक जाओगे. और अब जो ये चाप्टर आपको समझ में आएगा, आप सबको समझाओगे. It's just like, घर से निकलते ही, कुछ दूर चलते ही. अगर मैं आपको समझाओगे. इसके आगे भी थोड़ा बहुत कुछ है, ये बस इतर, बस इत्तू सा, इत्तू सा, चिला ना मत, इत्तू सा है. इत्तू सामी, ऐसा कुछ वाँ पर स्टिकी नोट या ऐसा कुछ हो सकता ही, नहीं गया, तो ऐसा इधर, इधर से निच्चे लेके आजाओ, कहीं से भी लाइन लेके आजाओ ना. चलो देन? झालो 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 कर् Support अच्छुआ अच्छुआ अच्छा मुझे एक बात दोओ Can I say यह जो transaction भी होंगे या तो यह income से related होंगे या तो यह expenses से related होंगे या तो यह interest से होंगे या तो यह allocation of cost से होंगे सर देखे पूरा transaction ही ऐसे ही चालू होते है या तो यह transaction किसी income से related होंगे expenses से related होंगे interest से related होंगे allocation of cost या service से related होंगे इसके अलावा transaction में और कुछ होता ही नहीं है नहीं जो दो लोगों की बीच में ट्राण्यक्शन होंगे वो या तो income से related हो सकते है या expenses हो सकता है, interest हो सकता है, allocation of cost या service हो सकता है Majorly लोग भूमा भी सकता है तो इन में भूमाएंगे, a certain library में क्या भूमाएंगे वो तो fact ही है if it is done चलो let's start ना मेरे भाई understand कर ले यह पूरी कहानी अब आपके दिमाग में वापस set करनी है चल मेरे भाई बता सबसे पहले क्या होगा आवाज निकाल मिरे साथ जैसे तुने घर से निकलते ही में मिरे साथ आवाज निकला था वाज निकला सबसे पहले दो लोगोने चीए क्या एक आदमी का transfer pricing कभी हो सकता है कि नहीं तो दो लोगोने चीए इन दोनों के बीचका रिस्ता क्या कहलाता है associated enterprises यह रिस्ता क्या कहलाता है associated enterprises ओके इन में transaction होना चीए international transaction या domestic transaction transaction होगा उसकी बाद तुम क्या करोगे record कर लोगे record करने के बाद तुम इसकी report दोगे कहाँ department को तब जाके department को समझ में आए कि तुमने ऐसा कुछ किया है इसके बाद logic sequence में जा तब उनको समझ में आएगा कि ऐसा कुछ हुआ है तो वो उसमें जाच परताल करेंगे सब सही लगा छोड़ देंगे कुछ गलत लगा, calculate करने जाएंगे कैसे calculate? या तो भूजओ करेंगे या दूसरों से पूछेंगे कि कैसे करना है या actually officer से करवा के ले लेंगे यानो, करने के दो में तड़ या तो भूजओ कर या department से करवा निच्छे जाता है जो तुने दिया है उससे भी निच्छे जाता है chapter यह applicable नहीं ने पेबल आता है तो यह chapter applicable है पेबल आया तो तु एक order बनाएगा कि भी यह payer और उसके बात तिरी primary and secondary adjustment होगी primary and secondary adjustment short में बता देता हूँ जिसका assessment हुआ उसकी book में भी बोलेगा एयो change कर और जिसके साथ transaction किया उसकी भी book में भोलेगा change कर भाई साब assessment में अगर income बढ़ गई है तो उनके return में भी income बढ़ी भी दिखनी चीए उनकी accounts में भी दिखनी चीए प्राइमरी मतलब जिसके उपर assessment हुआ है उसकी books of account change कर आने का order देगा और जिसके साथ transaction हुआ उसकी भी books of account change कर वाएगा यह समझ में आया यह primary assessment secondary assessment अब यह पूरी कहानी पढ़ने के बाद आपको नहीं लगता है यह chapter assessment का ज्यादा है rather than concept का मैं इसे assessment में पढ़ाने के mood में था लेकिन तब तक आपका वो develop नहीं होता था अंदर के heads वाला मैं उस ताइम आपको पढ़ा देता तो आप भटक जाते कि यार यह क्या है मतलब इदर से एक पढ़ा रहा transfer pricing से एक पढ़ा रहा इदर से एक पढ़ा रहा उदर से पढ़ा रहा इसलिए मैंने आपको वहां नहीं पढ़ाया पर हां यह पूरा का पूरा assessment काई के ऊपर है पूरा का पूरा चाप्टर डील करता है assessment के ऊपर अब लेट्स फोकस ओन वन वन पॉइंट सबसे पहले चोटू-चोटू-चोटू-चोटू-वर्ड समझना पड़ेगा जिंदगी में मेरे पास पहले तीन वर्ड आगए associated enterprises क्या है international transaction क्या है and यह क्या है और यह चीज हमको notes से पढ़ने आज आज आब बेटा notes में फटा-फट सबसे पहले आते ही तिरको दिखेगा कि बास पूरे के पूरे section कौन-कौन से है इसके बाद तुझे दिखेगा कि जब यह transaction multinational transaction होता है multinational companies इसका सबसे जादा यूज करती है एस होनो तो एक छोटा सा diagram बना के दिया है कि कैसे how it works जब एक जगह से दूसरे जगह दूसरे जगह से तीसरे जगह hop करते है और tax avoid करने की कोशिश करते है section 92 is the charging section 92 is the charging section stop 91 तक के तो तुने DTWA में पढ़ा था मेरे भाई क्या तुझे याद है 91 तक के तुने DTWA पढ़ा था 92 से क्या चालू हो रहा है टाइम पास चालू हो रहा है टीपी टीपी क्या कहता है जरह देखेगा any income expenditure interest allocation cost or services transaction EC पे तो relate करते हैं सब कोई भी देख लो to an international transaction or specified domestic transaction सबसे पहला तो MCQ यही है क्या सिप international transaction पे transfer pricing लगता है answer is no domestic transaction पे लेकिन हर एक भी नहीं only specified domestic transaction पे लगता है तो यह पहला है MCQ specified domestic transaction पे भी क्या लगता है transfer pricing किसके बीच में होना चिए provided to an associated enterprises shall be computed having regards to arms length price so whenever there is a transaction of income expenditure interest in an international transaction or specified domestic transaction between associated enterprises should have been calculated through arms length price ALP बोले तो arms length price ठीके सर्व the provision of this chapter is not applicable in two case if it reduces the income of यह भी MCQ if it reduces the income charge to tax अगर assessi ने जो declare किया उससे नीचे कम आ रहा है तो या जो आपने loss दिखाया उससे जादा loss दिखा रहा होगा तो यही तो हमारे chart का यह वाला पाट था इसमें एक और चीज़ आड़ करो और increase the loss और हम जो जो कर लेंगे इस chart में से उसके उपर highlight कर देंगे तो एक ताइम आएगा यह chart पूरा हाइलाइटेड ही दिखेगा आपको तो यह chapter कब कब applicable नहीं है साब यह chapter तब applicable नहीं है जब आपकी income कम हो गई यह आपका loss बढ़ गया on the basis of entries made in the books of accounts then sir if both AE are non-resident then TP shall apply only if income of one non-resident is taxable under the income tax अगर दोनों भी व्यक्ति associated enterprises non-resident है तो यह chapter तभी applicable है जब एक हाद की income income tax में applicable है जाहिर सी बात है ना नी तो इंडिया के department वाले महनती क्यों करेंगे logical है transaction between enterprise and unrelated party shall deemed to be international transaction if there is exist a prior agreement between AE and unrelated party and the terms of transaction are determined by AE किसी भी transaction को हम international कह सकते हैं जिसमे at least ध्यान तर सुनिये यह transaction international तब होगा जब एक associated enterprises unrelated party की साथ को यह transaction कर दे और यह transaction के terms AE decide करें आप नहीं समझे हैं ध्यान तर सुनिये मान लीजे X & Y यह दोनों भी associated enterprises थे ठीक है Z was an unrelated party Z was an unrelated party there had a transaction with Z and Y but यह transaction के terms is decided by X आपको नहीं लगता X indirectly क्या कर रहा है terms decide कर रहा है मतलब आप और मेरे बीच में transaction हुआ तो अपन टीपे में फच जाएंगे एक काम कर तु मेरे साथ transaction मत कर मेरी बीवी के साथ transaction कर Tax avoidance ऐसा कोई भी evidence measure लिया भलाई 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 भाई और Z AE नहीं है पर इन्हें dimmed AE मान लिया जाएगा और इन पर transfer pricing provision apply होगी समझ में आरी बात in short तेरे मेरे बीच में अगर कोई तीसरा person आया तो मैं तीसरे की भी band बज़ा दूँगा I hope you are getting this इतर देखो वापस से transaction between enterprises and unrelated party shall deemed to be international transaction यह मान लिया जाएगा international transaction है और इस पर AE provision apply हो जाएगा if there exist a prior agreement between AE and unrelated party इन दोनों के बीच में एक agreement है और इस agreement के terms कौन decide कर रहा है दूसरा AE decide कर रहा है तो भाया तुम दोनों के बीच में transaction करोगे AE में फस जाओगे चलो तीसरे party को involve करके indirect benefit create करते हैं ऐसा कुछ भी करने जाओगे फस जाओगे so international transaction entered directly और indirectly liable to TP directly और indirectly liable to TP अब तक इसमें से ऐसा कुछ बहुत बढ़ा point नहीं है जो हम लोग लिख सके रूको लिखेंगे एक साथ पहले concept समझ लो अब आते international transaction क्या ये word defined है जी हाँ 92B के अंदर में defined है अगर अपना big chart देखो तो ये पूरा game ही चहां से शुरू होता है international transaction समझने से yes or no so what is an international transaction कहां लिखा है सर 92B take a pen section भी लिखते चलो 92B जहां जहां possible हो पा रहा है वहां वहां लिखते चलो section 92B 92B कहता है international transaction मतलब क्या transaction है right आ जो international transaction means a transaction पहली बाद section is MCQ international transaction means a transaction between two or more associated enterprises आयायायायाय क्या definition दिये साब it is a transaction between two or more associated enterprises either or both of whom are non-resident उसमें से एक या दोनों भी non-resident होने चाहिए and any income expenditure interest along services in relation to transaction with A और इन के साथ को या transaction होना चाहिए तो पहली चीज़ दो लोगों के बीच में transaction जिसमें एक वेक्ति या दोनों वेक्ति non-resident रहे हम उसे international transaction कहलेंगे दो लोगों के बीच में ऐसा कोई भी transaction जिसमें एक वेक्ति non-resident या दोनों वेक्ति non-resident रहे उसे हम international transaction कहलेंगे common sense की बात है मेरे बाई तेरे मेरे transaction के बीच में तू non-resident है या मैं non-resident हूँ या बोथ non-resident है generating income from India उसको हम international कहेंगे domestic तोड़ीन हो simple दूसरा है specified domestic transaction 92 BA में लिखा है again section is MCQ आज अधर SDC 92 BA section 92 BA लिखते जा ये एक चार्ट कोई तक खतरनाक बना दे तेरी बुक अगर कल कोई देखे तो उसे भी proud फिलो और उसे भी गम होई तेरी पे प्रावड फिलो और गम हो कि उसने start smart DCN क्यों नहीं लिया तो सुन what is specified domestic transaction any transaction not being an international transaction भांग के नशे में बनाई भी बैतरी इन definition हर वो transaction जो international नहीं है उसे हम क्या कहेंगे specified domestic transaction and मेरे बच्चे and है मतलब ये तो होना ही चाहिए plus उसका aggregate value जो है ये previous year में exceed करेगा 20 करोड रुपे से मतलब कोई भी transaction specified domestic transaction बन जाएगा अगर उसका transaction का value in aggregate in aggregate in aggregate 20 करोड से उपर हो गया समझ ले विजय और विशाल सर के बीच में transaction हुआ income का expenditure का allocation of cost का services का और ये transaction 20 करोड रुपे से उपर का चले गया तो ये ALP में आ सकता है these transaction include any expenditure in respect of which payment has been made to a person under 482 मतलब क्या किसी relative को payment किया तो relative को payment किया वो transfer pricing में आ सकता है provided साल भर का 20 करोड रुपे के उपर हो दूसरा any transaction referred to 80IA IB वाले 80IA वाले sir 80IA वाले याद करो न business linked थे सारे ventilator वाले थे याद आ रहे गया business linked any transaction referred to in 80A again business linked any transaction referred to any other section under chapter 6A और 10AA ये 6A और 10AA वाले कौन से deduction claim किया हो ऐसे transaction भी चलेंगे क्योंकि ये expenditure भी covered है तो मान लीजे मैंने 20 क्रोड रुपे के उपर का LIC निकाला है किसी को interest दिया है transaction covered any other transaction has maybe prescribed तो sir मैं आपको सीधे शब्दों में बताओ कोई भी transaction चलेगा in fact आप ये नहीं लिखे तो भी चलेगा सिर्फ इत्ता लिखना है any person any person who is sorry any transaction not an international transaction where aggregate value of transaction exceed 20 क्रोड in aggregate in the previous year and enter into specified transaction and enter into specified transaction उसे हम क्या सकते specified domestic transaction specified domestic transaction clear है okay फिर होना चाहिए enterprise actually होना चाहिए associated enterprise लेकिन associated enterprises समझने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि enterprise मतलब क्या होता है हम किस enterprise की बात कर रहे enterprise means a person who is or has been or is proposed to be engaged in any activity कोई भी वक्ति को हम enterprise मानेंगे any person बोला मतलब individual से AJP तक सब covered जरूरी नहीं है ये provision ship company के लिए work करे individual से लेके AJP तक सब covered person word बोला है जो इन तरह के काम करेगा एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को production, storage, supply, distribution, acquisition of goods intangibles provide करेगा मतलब कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को goods दे या intangible दे ऐसा जो व्यक्ति दे रहा है हम उसे enterprise मान सकते है देने वाला या लेने वाला देने वाला या लेने वाला कोई भी हो सकता है देने वाला या लेने वाला individual से लेकर के AJP तक कुछ भी हो सकता है दूसरा एक वेक्ति दूसरे वेक्ति को अगर data देता है, drawing देता है, specification देता है, model देता है, invention देता है, यह transaction भी transfer pricing के अंदर covered है, दो लोगों के बीच में अगर यह transaction भी हो जाता है, in respect of which other enterprises has exclusive right or provision of services, अगर कोई services भी दे रहा है और services का value भी, international transaction में एक रुपे, specified domestic transaction में 20 रुपे, 20 करोड रुपे, अगर हो जाता है, तो भी, मतलब तो goods दे, intangible दे, services दे, investment दे, loan दे, business underwriting, dealing with securities दे, या where such unit, division, subsidiary is located at same place where the enterprise or different place, या फिर, तुम लोग सात में मिल करके work कर ले, यह definition याद मत रखना, enterprises की, enterprise मतलब simply, जो मुझे, या मैं उसे, जो मुझे, या मैं उसे, goods दे, services दे, intangible दे, data दे, इसके अलावा, investment दे, loan दे, या कोई भी business transaction हो हमारे बीच में, कोई भी business transaction हो हमारे बीच में, तो हम उसे associated enterprises कह सकते हैं, enterprises कह सकते हैं, अब कभी एक enterprises, associated enterprises बन जाता है, A for associated enterprises, बूलो बटा कैसे, A for associated enterprises, section 92 A, A for associated enterprises, दो व्यक्ति के बीच में, ये रिष्टा क्या कहलाता है, हो जाएगा, अगर, इसके, ज़रा देखे तो सही जनाब कितने criteria है, दो लोग एक दूसरे से related माने जाएंगे, ये जो लाल में लिखे हैं ना पूरे, ये लाल, in short, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति का लाल कहलाएगा, मैंने इसके लिए दिया था, इसके लिए बोल रहा हूँ, एक वेक्ति दूसरे वेक्ति का लाल कहलाएगा अगर उन दोनों के बीच में ये ट्रांडाक्शन हुआ है सर ये मतलब क्या पहला holding of shares राइट अगर एक वेक्ति दूसरे वेक्ति का 20% से जाधा holding right रखता है तो वो दोनों एक दूसरे के A है क्या है A मतलब A ने B का 20 जैने 20 गलत बुला 26 है A ने B का 27% hold करके रखा A and B दोनों क्या माने जाएंगे associated enterprise माने जाएंगे A ने B का B ने A का कैसे भी पर मैं आपको बहुत simple example बता हूँ तो एक ने दूसरे वेक्ति का share hold करके रखा है right share hold करके रखा है खतम काम voting right hold करके रखा है associated enterprises दूसरा right B का total assets है 5 करोड A ने B को loan दिया है 3 करोड का अब जर धान से सुने एक व्यक्ति के total assets है 5 करोड इसमें से एक company ने उसको loan दिया है 3 करोड का आप बताईए क्या B का 50% से ज्यादा का asset क्या ऐसा कह सकता हूं इसके पैसे दिये वे loan से आया होगा अगर ऐसा है तो A और B associated enterprises माने जा सकते हैं अगर एक ने दियावा लोन दूसरे के 50% से जाधा क्या asset दिखा रहा होगा तो इन दोनों के बीच में ये रिस्ता क्या कहलाता है हो जाता है समझ में आई आप इस पर बन सकती है आपको practical case study open book में that X hold this to Y whether they can be regarded as A for the purpose of TP your answer should come to yes within the definition of 92A तीसरा guarantee अच्छा जी B ने ICICI से loan लिया है let's say 10 करोड़गा ICICI से loan लिया है 10 करोड़गा A ने ICICI को दी है guarantee और बुला है कि सर अगर कुछ भी हुआ तो 5 करोड़ की guarantee मेर से ले लो क्या guarantee का 10% से जाधा एक ने दूसरे के भिहाफ पे दिया है ऐसे ही थोड़े ना किसी के भिहाफ पे guarantee दे दोगे से जान पैचानता होनी चाहिए ना तो अगर एक वेक्ति ना दूसरे वेक्ति के खिलाफ guarantee दी है और ये guarantee 10% से उपर जा रही है मेरे दोस्त हाँ at least 10 तो यह दोनों क्या कहलाएंगे associated enterprises कहला देंगे तीसरा board of directors more than half of board of directors are appointed by other company A ने B के आदे से जादा board of directors को appoint करके रखा है यह appoint करने का power रखता है यह दोनों associated enterprises है manufacturing and processing अच्छा जी B का complete manufacturing A के intangible पर depend करता है B का complete manufacturing A के intangible पर depend करता है तो A और B associated enterprises so it carried out one enterprises is wholly dependent upon the use of intangible or other tangible raw material of other company जब तक दूसरा raw material है intangible ना देदे सामने वाले का कामी बंद हो जाएगा तो यह दोनों कौन है associated enterprises raw material अगर दूसरे को लगने वाला raw material 90% या उससे ज़्यादा A provide करता है B को जित्ता raw material लगता है उसमें से 90% से ज़्यादा का raw material अगर A से आता है in short ancillary industries also A ancillary industries also A sale right B कितने में sale करेगा अगर यह A influence करता है यह A decide करता है A decide the selling price of B तो यह दोनों associated enterprises है the selling price are influenced by other next control, उदय, control अगर दोनों भी A की company से control हो रहे तो भी यह दोनों associated enterprises है for example two subsidiary working under the same group for example Z ने Z limited ने A के अंदर भी hold करके रखा है B के अंदर भी hold करके रखा है now they are controlled by one A and B are associated enterprises यह तो associated enterprises by default हो जाएंगे क्योंकि 20% से ज्यादा का shareholding होगा तभी subsidiary बनाया होगा तो यह भी associated enterprises यह भी associated enterprises next interest in any concern अगर AOP, BOI या other concern में 10% से ज्यादा का interest अगर आपका होगा तो वो AOP, BOI भी क्या माना जाएगा associated enterprises and other relation there exists a relation between two mutually interested ऐसा कोई भी transaction जिसमें वो दोनों mutually interested पालिये गए तो हम इसे associated enterprises का दरजा दे सकते हैं मतलब अगर आप देखोगे मिन भाई holding, loans, advance, guarantee, board of director, raw materials, sale, control, interest, relation ऐसा कुछ भी यह सब काई में आता है associated enterprises और दो लोगों को related बना देता है क्या बना देता है बिटा? related बना देता है कैसा ओनो? देखे, transaction करने पे रोक नहीं है आप एक basic point समयना transaction कम price पे या बहुत जादा price पे करना रोक है क्योंकि देखे, transfer pricing में लोग कैसे affect करते हैं इंडिया को let's say इंडिया में income अगर book करें तो tax rate is 30% यही अगर income अगर Nigeria से book करें let's say tax is 5% क्या 25% का effective saving हो जाता है? तो लोग क्या करते थे? booking कहीं और से मारते थे goods कहीं और से देते थे अगर आपको थोड़ा सा भी service tax याद हो थोड़ा सा भी वैट याद हो service tax भी नहीं वैट याद हो तो लोग क्या करते थे? अगर आपको याद हो तो नहीं तो भी लोग क्या करते expenditure अब मान लीजे क्या होगा मान लोग कोई common cost है let's take an example of Starbucks Starbucks ने South Africa से पूरी की पूरी coffee उठाई यह coffee का major expenses इंडिया में book कर दिया और बाद में branch transfer दिखाए अब देखो फरक क्या पड़िया major expenses तो इंडिया में book कर लेगा मेरे भाई तो तेरी income यहां low दिखेगी और तेरी income दूसरे country में है दिखेगी वहां का tax rate company का 5% का यहां का tax rate company का 30% 40% का तो तेरा तो effective saving use कर लिया तुने ऐसे transaction को रोकने के लिए transfer pricing rules लाए क्योंकि लोग क्या करते थे पहला example दिया income का दूसरा दिया आपको expenses का तीसरा यही आप use कर लो allocation of cost के उपर मान लीजे हम लोगों ने software लिया ठीक है एक software लिया Starbucks ने common ERP लिया यह ERP अटाच कर दिया इंडिया और outside इंडिया के अंदर में major cost booking मार दी इधर यह मान लो उसका एक पाकिस्तान में भी था पाकिस्तान में tax rate 50% इंडिया में 40% major booking पाकिस्तान में मार दी जबकि portion होना चाहिए था portion होना चाहिए था allocation of cost interest अपने ही group firm को interest दे दो मतलब आपका एक branch है युगांडा में एक branch है यहाँ युगांडा से आपने loan लिया और आप युगांडा को interest pay कर रहे हो युगांडा ने कम rate पे लिया वह है आप directly ले नहीं सकते तो indirectly ले लो this is interest वाला transaction मतलब ऐसे लोग क्या करते थे ऐसे कई ways है मैं तो आपको सिब कुछ सामने रख रहा हूँ ऐसे कई ways है जिससे घुमा करके इंडिया में tax की चोरी होती थी forget about the other nation इंडिया में tax की चोरी होती थी तो ऐसी चीजों को रोकने के लिए दो लोगो अगर associated enterprises है रास्ताएं इश्क शुरू होती है जब भी charter के transaction की गड़बड होती है income, expenses, interest and allocation of cost दो लोगों के बीच में एक transaction होना चाहिए दो लोग कौन है associated enterprise सिर्फ enterprise से काम नहीं चलेगा associated enterprise होना चाहिए कहा लिखा है A for enterprise associated enterprise फिर दूसरी चीजता international transaction होना चाहिए B या फिर specific delivery transaction होना चाहिए B clear है अगर ऐसा clear है तो लिखते क्यों नहीं लिखो section 92 charging section any transaction of income expenses interest allocation of cost provision of services in relation to international transaction or or specified domestic transaction with associated enterprises shall be computed having regards to arms length price having regards to arms length price having regards to provision provision of chapter is not applicable bowl cup cup bowl bitter cup cup if it reduce the income or increase the loss if it reduce the income or increase the loss transaction between associated enterprises and unrelated and party shall also be deemed to be international international transaction international if there exist a agreement between two and the terms of transaction is determined by another AE or or do for the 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 अग्रीड और नॉट बहुत हाड लग रहा है ना ट्रंस्वर प्राइजिंग आएगा आएगा हाड है रहे सची में हाड है मैं साला तुम्हार को ऐसा बोल देता हूँ तुम रिलैक्स हो जाते हो हर चाप्टर में बहुत हाड है बहुत हाड है बहुत हाड है पीजीवीपी से भी हाड है कैपल केंज से भी हाड है भेंकर इंपोर्टंट है इंपोर्टंट नहीं है कैसा इंपोर्टंट है भेंकर इंपोर्टंट है ठीक है तो पहला हुआ चार्जिंग सेक्षन अब आते में बहुत दूसरे पर . Definitions 92b international transaction 92b a specified domestic transaction 92A Associated Enterprises Refer Notes मैं इसे क्यों नहीं लिखा रहा हूँ नहीं पूछते हैं आपके समझने के लिए मेहनत वहां करो जहां सच में करनी है Charging Section तो लिखना ही है maximum हर आंसर में इसके लिए लिखे रही है तो मैं उत्ता भी नहीं लिखाता Everybody done? 2NR transaction किये एंड उसका income taxable है income taxable है तो TP applicable है अच्छा जी एक और लिखे लो 92F ALP इसका भी फुद्दूसा definition आपने को नोट से पढ़ने का है आजाओ notes पे मतलब तीन पेज की कास कसर अपनने आट दस लाइन में लिखी है यह समघलो बात अगर आप किसी थर्ड पार्टी से कॉंट्राक करते तो उस ताइम पे क्या प्राइस पे करते के उस प्राइस को हम्लाइन में प्राइस करेंगे इस था आप्ने वाला था इसलिए कम में चार्ज गया दूसरे वाला था ज्यादा में चार्ज गया तुने कितना benefit अप्रू किया वो तुझा टाक्सटेवल होगा क्लियर है चलो वापस चार्ट पे आओ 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 दस बार आओ ये चाप्टर तुमारे लिए इत्ता इजी करके देदूंगा कि सर तुमको कोई अगर ट्रांस्वर प्राइजिंग भी बोलेगा ना तुम हस होगे असोचेटेट इंटरप्राइजेज समझ में आ गया इंटरनाशनल ट्रांस्टेशन स्पेसिफाई दोमेस्टिक ट्रांस्टेक्शन समझ में आया भाई यह आ पर वो थनफी हो जाएगी तो ये पिंग कलर से मारते आजा उत भी कलर very good असोचिएटेटेटेड इंटरप्राइजेज ब्लू कलर से मारते आ जा ब्लू कलर ठीक है सर यह तीन कॉंचेप्ट हमने पढ़े लिए अब यह तीनों ट्रांजक्शन करने के बाद इसका क्या होगा recording मतलब इन्हें कुछ books of accounts maintain करने पढ़ेंगे यह transaction करने के बाद अब इन्हें क्या करने पढ़ेंगे कुछ books of accounts maintain करने पढ़ेंगे और कुछ recording करने पढ़ेंगे अरे हाँ या न और इसके लिए एक section है section 92D रिको डिंग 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 रिको डिंग रिको डिंग न इन्टी तू डिंग अच्छा जी अब आओ 92D पे क्या कहता है आपका 92D सिंपल है बहेंकर इजी है जानसे सुन मेरे भाई किज़े रहे अती बहेंकर सिंपल है आज आप रुष्ट करमांक 12 पे maintenance of information recorded document आप माइट भी ऐसा सोच रहोंगे कि सरी क्या आगे लेके जा रहे हो पीछे लेके जा रहे हो मैं logically लेके जा रहा हूं सुन Assessy shall maintain book document as specified by CBTT जब भी जब भी कोई भी तुँ international transaction करेगा तुझे उसकी books maintain करने है documents maintain करने है Assessy information submit करेगा एक और तरीके से वो होगा section 286 country by country reporting अब जरह समझने है country by country reporting क्या पिछले साल का amendment का cbc country by country reporting नवंबर 2018 में पूछा था country by country reporting कई बच्चे पढ़के नहीं गये जबकि यह पिछले साल का amendment था समझो पर हम जरूर पढ़ेंगे तो आपको आपकी information रखनी है उनको country by country की reporting देनी है documents जो होंगे right उसके value and transaction record करके रखने है जहां उसकी value एक करोड से एकसीड हो गई जहांद सुनिये documents are required to be maintained only if only if only if the value of international transaction exceed एक करोड मतलब एक करोड से नीचे वाले transaction को वोलो गिनते भी नी in short इनका assessment ही तब शुरू होगा जब एक करोड के उपर हो जाए and documents are required to be kept for 8 assessment year from the end of relevant assessment year जिस साल में ये transaction हुआ है वहां उस transaction से 8 साल आपको क्या करना पड़ेगा ये document बना के रखने पड़ेंगे क्या क्या document रखने है हर एक document बिल हो गया income received है तो उनकी accounting details हो गई paid है तो उनके payment details हो गई ये सारी चीज़े आपको accounting में record करके रखने पड़ेगी अच्छा जी काम का है लिखना तो बनता है section 92D maintenance of record a CC shall maintain the record document, books and other particulars if value of transaction exceed 1 crore and such documents shall be kept for 8 assessment year from the end of relevant assessment year ये दोनों भी MCQ हो सकते हैं 1 crore वाली बात and ये वाली बात मतलब चिल्लर ट्रांजेक्शन को वह हाथ नहीं लगाएंगे clear है अच्छा जी अब क्या होगा फिर चरते है चार्ट पे बरबर है अब होगी इसकी recording ये तो बहुत आर को जाएगा more color option अब यार color भी नहीं के पिंके what color do you want which color इता हुआ इसका रेकॉर्मेंट भी तो बताना पड़ेगा न की ये वह ही आप आप ने ट्रांजेक्शन खा किया है यह तो आपने अपने लिए किया गौर्मेंट को भी तो बताओ अब आप गौर्मेंट को क्या करोगे रिपोर्ट सब्मिट करोगे राइट तो आ जाओ सर रिपोर्ट ओप टीपी सर टीपी में आप दो रिपोर्ट देते हो तीपी में किती रिपोर्ट देते हो दो पहला रिपोर्ट जाता है section 286 CBC that is country by country reporting आप एक report देते हो section 286 के अंदर में और दूसरा report देते हो आप 92E के अंदर में which is called as TP report आप दो report बनाते हो एक बनाते हो 92E के अंदर में और दूसरा बनाते हो 286 के अंदर में एक बनाते हो 92E के अंदर में दूसरा बनाते हो 286 के अंदर में 92E के अंदर में क्या report बनता है जहांचे देगी है just give me a minute . So, every person entering into international transaction or specified domestic transaction obtain a report from CA and furnish it on or before 30th November of assessment year. याद कर मेरे भाई ये पॉइंट हम लोगो ने section 139.1 पड़ते वक्त भी रखा था. 139.1 time limit to file the return of income. अगर आप TP report के लिए liable है, तो ये क्या हो रहा है? और आपिए प्रशा प्रशा आप देखा रहा है? वाह, सर कुछ तो हो रहे है, भूत आया है हमारे computer में बूत आया है. ऐसे अचानल भूत आजाते हैं and I hate it. बता के है I could have been done better. उसके स्वागत करता अच्छे से. हर वो व्यक्ति जो international transaction में जा रहा है या specified domestic transaction में जा रहा है उसको एक report obtain करनी है CA से कि हाँ यह जो transactions किये हैं इसने अपने तरीके से सही किये हैं आम्सलेंट प्राइस पर किये हैं वो CA से report लेगा कि हाँ उसने जो किया है अच्छा दीकि CA से report लेने से फरक यह पढ़ जाता है कि confidence बढ़ जाता है कि जो transaction हुआ होगा या अच्छे से हुआ होगा मतलब इसमे substantial non-compliance नहीं हुए होंगे और यह report उसे 30 November of the assessment year तक के submit करनी है मतलब return के साथ आपको याद होगा हमने 1391 में पढ़ा था अगर कोई भी वेक्ति return भर रहा है जिसको TP report है 92 E word आया था और हमने उस टाइम बस इत्ता लिगा था TP report अगर कोई भी वेक्ति TP report के लिए liable है तो उसको 30 November of the assessment year return भरने की last date होती है सब्टेंबर सब्टेंबर से एक मेना और मिलेगा right October and आप November में भरो कोई problem नहीं मतलब दो महिने का sufficient time मिलता है TP report को compile करके CA से report करवा के audit लेके सब करने का पिर country by country reporting यह पिछले साल introduce किया वा एक concept है अब जरा समझेगा यह पिछले साल introduce क्यों किया गया और इसका objective क्या था सर इसका objective बहुत ही simple था देखिए मैं assessment कर रहा हूं और assessment एक associated enterprises के बीच में हुआ है जरा समझेगा विजय विजय का एक associated enterprises दुबई में बैठा है ठीक है पर आप सोच के देखे ना विजय को सिप मतलब AO को सिप उतना ही transaction देखने को मिलेगा जितना हमने show किया है विजय और दुबई के बीच में पर विजय औ सकता है विजय और ट्रिलिया हो सकता है उस बंदे का किसी और के साथ third connection हो सकता है जब तक मैं आपको बताऊंगा नहीं कि मेरी branches कितने company में है कितने country में है मैं किस किस में क्या-क्या hold करता हूं तब तक कि AO को तो कभी पता ही नहीं चलेगा उसको तो सिप उतना ही दिखेगा जितना आप दिखाना चाहते हो तो अब तक ऐसे ही हो रहा था उसको उतना ही दिखता था रिपोर्ट में जितना आप दिखा देते थे यह उने बोला अच्छा मतलब वो जो डीमड वाला प्रोविजन था इन्होंने लौ में तो लाके रखा था लेकिन उसका एक्चुल इंप्लिमेंटेशन ही नहीं था कि कोई असोसियेट एंटरप्राइज ने अन्रिलेटेट के साथ ट्रंजैक्शन किया और वो पैसा घूम के इसको आया ऐसी चीज नहीं किनटने कंद कर रहें तब तक इससे बात काहां से अएगी च अहल को गोर्मेंट निया निकाला क額शन कॉंचेप्ट था country by country reporting नाम से ही फेमस है country by country मतलब जितनी जगह आपकी शाहाएं है ने exist सब और लखनते हो और नहीं है तो लिखने रखो है आमकी कुटली शाता नहीं मतलब यह रिपोर्ट तो तब व itu करने है जब आपका multiple country में holding ना हो specified domestic transaction हो इंडिया के इंडिया में हो और किसी दूसरे कंट्री में न हो तब भी है तो बता कितने जगा है और नहीं है तो भी बता कि क्यूं नहीं है और कहानी है आमची कुटली चाखा नहीं शोकर इंच वाट फिर ये रिपोर्ट कैसी रिपोर्ट जाएगी निल रिपो assessment वाली कि इनको कहीं से पता चल गया इनने सर्च किया तो पता चल गया मतलब वो तो फिर अपना वापस assessment ओपन हो गहीं होगा है ना भाई साब चाप्टर नया है उनके पावर नहीं उनके पावर पावर ही है तो country by country reporting अच्छा यह country by country reporting करनी किसको पड़ती है parent entity को बोलो किसको पपपाई तो बताएंगे तेरे कित्ते भाई बहन है कि अरे बाई साब मेरे को इत्ती अकल तोड़ी नोगी बच्पन से अबस्तों पपपाई यह यह तेरा भाई यह तेरी बहन है जब तक क्या बताएंगे निताब तक क्या पता कहां से चलेगा ना मेरा भाई यह कौन है पता चला एक आदमी को अपने जैसे दिख़ा है तू So, parent entity, so parent auntie I mean entity of international group, parent entity of international group if it resides in India shall be required to furnish the report in respect of group to prescribe authority for every accounting year along with return of income, parent entity means any entity who has prepared consolidated financial statement. Any entity who has created consolidated financial statement. reporting shall disclose reporting shall disclose reporting shall disclose reporting पहला, amount of revenue, PBT, total employment, सर ये तो अब हद हो गई, total employment क्यों बताना है? बेटा, total employment जब तक बताएगा नहीं, तब से तेरा POEM कहां से determine करेंगे? याद कर, POEM में one of the criteria है, अगर आपका 50% से ज़्यादा employment outside India हुआ, तो यह आपका POEM outside India मानेंगे? याद आ रहे? पांचवा assets, सर अब assets क्यों बताने है? बेटा, ये भी तो criteria है, POEM decide करने का? Other particulars, मतलब आप खुद हुन को हो करके declaration दो, कि हमारा क्या है, कितना है और कैसे है? country by country, हर country का अलग. I hope आपको एक पूरे logical sequence में जा रहा होगा chapter. Is that done? Yes, we'll have a short break. आप देखते रहिए और मेरे साथ tuned रहिए. मैं हूँ CA Vijay Sarada from VeeSmart Academy. Subscribe किजे मेरे चैनल को CA Vijay Sarada. Bye, take care. कुछ।